हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो टेर्णिक प्रदेश दोस्तों यदि आप जेपेसी के एस्पैरेंट हैं जेपेसी के त्यारी कर रहे हैं फिर करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है आपको पता है कि सिक्त जेपेसी 2016 का कंपाइंड सेट सेट कुष्च का मेंज का एक्जाम का रिजलट पब्लिस होचुका है इंटेवीयों का सिड्डीूल भी जारी कर दिया गया है और यह जो सीड्डीूल है कलेंडर 2020 का जो एकजाम का कलेंडर है जैप इसी का एकॉमी यह काम कर रहे है अभ यहाँ पर आपने सुना हुआ कि इसको लेकर इसका जो रिजल्ट आया, इसको लेकर प्रोटेश्ट फिर से स्टार्ट हो गया है, और प्रोटेश्ट में जो डिमांड है, उनका क्या डिमांड है, इस प्रोटेश्ट का में रिजन क्या है, इस प्रोटेश्ट का इफेक्ट जो अभी आने वाला JPC है, उस पर क्या कोसिस होती है कि खुद का decision देने के बजाए मैं इस तरह से facts को बताऊं ताकि आप खुद से यह decide कर पाए जो भी होने वाला या फिर हो रहा है सही है या फिर गलत यह सब कुछ आप खुद से इसका decision खुद से आप ले पाए आप दूसरों के भरोसे ना रेट है तो यही पर यहाँ पर मैं इसी चीज़ को बताने वाला हूँ सबसे पहले तो मैं इसका जो process 2016 का यह आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से protest के मुद्दे पर आया सबसे पहले तो इसका advertisement आ गया था 326 के seat के साथ अब यहाँ पर क्या हूँ कि 2016 में December के मन्त में इसका PT का exam हुआ 2017 में February के मन्त में इसका पहला result आता है तो जो पहला result आता है उसमें 5138 student पास होते हैं यही से protest start होता है और protest का जो main मुद्दा होता है वो होता है reservation आरक्षन क्यों? जो लोग protest कर रहे थे उनका यह कहना था कि यहाँ पर इसरे पॉलिसी को follow नहीं किया गया है क्यों follow नहीं किया गया है? अगर कोई schedule cost का student है तो यदि उसका marks general category के जो cut-off है इसका उससे अगर अधिक आता है तो वो general के seat को नहीं ले पाएगा मतलब इनका जो fight है वो इनहीं के category के student के साथ है यह इस seat में इस category में नहीं जा सकते हैं इनके cut-off को cross करने के बाद भी तो यह main मुद्दा था ठीक है आपने सुना होगा कि इस result के बाद बड़े बड़े अक्चलों में headline आया था कि 210 marks वाले general के student पास हो गया लेगिन 259 वाले OBC के student फेल कर गया तो ऐसा यह news आने लगा और protest अस्टार्ट हो गया अब क्या हुआ कि इसी साल 2017 में ही अगस्त के महिने में एक और result दिया गया और उसमें क्या हुआ कि total 6,103 student पास के गया यह student थे ही साथ-साथ 900 student को और add किया गया तो देखें यहाँ पर सिर्फ मुदा था आरक्षन का लेकिन यहाँ पर आरक्षन का मुदा बना ही बना साथ-साथ इसमें क्या था कि advertisement जो आया था तो mains का जो exam होने वाला था उसमें seat से 15 गुना 15 times student को लिया जाना था तो यहाँ पर तो लिया गया लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि general schedule cost, schedule try तो इन तीनों में तो 15 times student लिये गया है लेकिन BC1 और BC2 इससे 39 times और इससे 261 times student को pass किया गया यह जो second वाला result है इसमें तो एक नया मुद्दा एड हो गया अब क्या हुआ कि इसी project के साथ यह continue करता रहा अब यहाँ पर नया result आता है तो नया result के पहले क्या हुआ कि 2018 में इसका mains का exam का date declare कर दिया जाता है 24th January को exam होना था लेकिन चुकि बहुत से मुद्दा ठाये गया है इसको लेकर विधान सभा भी इससे question किया गया तो finally इस exam को postpone कर दिया गया अब क्या हुआ कि 2018 में अगस्त के time में एक result दिया गया जिसमें 34,000 अश्ट्वेंट को पास किया गया 106 times अश्ट्वेंट को लिया गया और इतना श्ट्वेंट इसलिए आया जो इसका minimum qualifying marks होता है उस marks को जिन्होंने cross कर लिया उन सभी श्ट्वेंट को इसमें पास कर दिया गया इसलिए इतने श्ट्वेंट हो गया तो अब इस number के साथ 2019 में means का exam होता है जन्वरी के मन्त में 28 January से 1 February तक इसका means का exam होता है अब यहाँ पर यह जो protest का मुद्दा है और गरम हो जाता है यहाँ पर क्या होता है कि जो exam होता है तो इसमें जो question paper रहता है यह दो साल पुराने होता है इसमें जो data होता है यह दो साल पुराने होता है तो JPC के जो जो भी authorized person थे उनका ये कहना था कि कोईशन दो साल पहले ही त्यार कर लिया गया था उसे ट्रेजरी में रखा गया था तो 6000 जो अश्ट्वेंट थे उनके लिए कोईशन त्यार किया गया था लेकिन इसको प्रिंट करके 34,000 अश्ट्वेंट के लिए इसे प्रिपेर किया गया तो पहला मुद्दा तो यहीं पर हो गया कि इस question को खोला गया 34,000 student के लिए prepare किया गया मतलब यहां से leak होने के chances हैं पहला दूसरा है कि JPC के जो staff थे वो यहां पर candidate थे दूसरा मुद्दा और तीसरा जो पुराना था अरक्षन का और 15 times को ना लेकर 106 times तो यह नए नए इसमें matter add हो गया अब इसी के साथ protest चलता रहा अब क्या हुआ कि finally जो mains का result आया finally जो mains का result आया 2020 में 15 फरवरी को तो इसमें क्या हुआ कि जो result आया यह 6000 strain को consider करके ही दिया गया total seat का 3 times मतलब 900 strain को लगबग लिया गया है और result के साथ साथ दो दीन के बाद interview का भी schedule जारी कर दिया जाता है तो यहाँ पर यह इसका schedule था किस तरह से starting से लेकर अभी तक क्या-क्या मुद्दा था इसके protest के साथ यह आपने जाना अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं जो protest हो रहा उसका demand क्या है यह मैं आपको बताने वालो हूँ पहरा तो यह कि इसे cancel किया जाए पुरी तरह से इसका exam फिर से लिया जाए ठीक है दूसरा 6th GPC जो है इसे cancel करके starting में क्या था कि जो 7th से 9th GPC है इसके साथ इसका exam लिया जाए पहला demand यह था उसके बाद demand को change किया गया और यह बोला गया कि 7 में नहीं लिया जाए इन exams को अलग-अलग करके लिया जाए अगर हो सके तो एक साल में दो बार इस exam को conduct किया जाए ताकि जो student है जो इसके त्यारी कर रहे है उनका जो chances से success करने का वो बढ़ जाए क्योंकि अगर एक exam वो देते हैं तो success होने के chances कम होते हैं और उसी को अगर बढ़ाया जाए number of attempts अगर बढ़ाया जाए तो chances भी बढ़ जाते हैं तो पहला जो main demand है वो है इस exam को पुरी तरह से cancel करने का और दूसरा है exam अलग-अलग लिया जाए तो ठीक है यह तो सही है अब यहाँ पर यह जो demand है cancel करने का यह क्यों है यह आपने जाना है इसका जो reason है starting से लेकर अभी तक मैंने आपको यह समझा दिया है अब यहाँ पर हम लोग main मुद्धा पर बात करते हैं चुकि आप news parent अगर है तो इस चीश को आप अच्छा से आप समझ पाएंगे कि यह जो 7th से 9th JPC है इस पर इस protest का effect पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा आप क्या सोच रहे हैं नहीं सोच रहे हैं आप मुझे जरूर बताएं मैं अपना बता रहा हूँ अपनी राय दे रहा हूँ देखे जेपेसी इस बार के कैलेंडर को बहुत अच्छे से फॉलो कर रहा है 2020 में जो भी पब्लिस किया गया है कैलेंडर में एक्जाम का जो भी schedule है उसको वो उसी डेट में conduct कर रहा है और इस बार चुकी जो 7th से 9th JPC है इसका एक्जाम डेट पांच एपरिल था लेकिन नोटिफिकेशन अभी तक आनी पाया तो इस डेट में एक्जाम तो नहीं हो प आजाएगा और इस प्रोटेश्ट का इस पर कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला क्योंकि देखे जो मैं आपर किसी को support या पूस नहीं कर रहा हूं देखें कि पूरे इंडिया का हाल यहीं है जो PT है उसमें यहीं होता है जो लोग अगर किसी category से apply करते हैं किसी category के against apply करते हैं तो उसी category में वो fight करते हैं उन्हीं seat में उन्हीं category में उनका competition होता है तो इसे अब challenge नहीं किया जा सकता है और main मुद्धा यहीं है हाँ बाकि जो मुद्धा है कि जब इसी के जो अश्टाप थे वो इसका candidate थे या फिर mains कर जो question था वो starting में 6,000 student के लिए paper किया गया था बाद इंटर्व्यू का जो schedule दे दिया गया है एक मेना के अंदर ये सब कुछ खबन हो जाएगा तो अब इसमें कुछ नहीं हो सकता है अगर कुछ होना होगा तो इंटर्व्यू के date के पहले मतलब 24 February से पहले आपको पता चल जाएगा लेकिन इस पर आप क्या सोचते हैं इस protest को लेकर आप क्या सोचते हैं क्या ये सही है या फिर गलत है और अगर है तो अभी क्या करना चाहिए अभी क्या करना चाहिए वैसे भी देखिए जेपेसी किसी भी एक्जाम को टाइम पर करवा नहीं पाती इस चीज़ के लिए बंदना आप है तो अभी आप क्या सोचते हैं यह आप comment करके हमें जरूर बता है कि government को 6th JPC को cancel करके इसको फिर से करवाना चाहिए या फिर इसे complete करके जो next JPC है, मतलब 7th से 9th JPC इस पे government को focus करना चाहिए यह आप comment करके हमें जरूर बता है और मुझे उमिद है कि यह जो information यह आप समझ गए होंगे इसका protest क्यों हो रहा है, क्या reason है और इसका effect पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा future exam में या पच्छी तरह से समझ गए होंगे यह video यह information आपको कैसा लगा हमें comment करके जरूर बता है इस video को like करना न भूले और अपने दोस्तों से इसे जरूर सेयर करें thanks for watching this video and see you soon